ओम श्री राधे विश्वानुजा भक्तनी प्राडधार व्रेंद विपिन विहारनी पन्वो बारंबार जैसो तैसो रावरो क्रिशन प्रिया सुखधाम चरन शरन जीनेजे दीजे सुन्द सुखदललाम समस गुरुचन और गुनी चनों को मेरा सादर प्रणाम कथक में जब नर्तक नर्तकी का आहर करके आते हैं और निर्त और निर्ते पक्ष में आंगी कभीने, वाची कभीने और सात्विक अभीने करते हैं निर्त और निर्ते पक्ष में ताल और ले प्रधान होते हैं और उनका अपना एक रस होता है अपना एक रंग होता है मगर जब मनोभाव और भाव उसमें मिल जाएं तो उनमें ले ताल में और मिठास आ जाती है उनकी रंगों को और खिलना खिल जाते हैं जब उसमें मनोभाव और भाव मिल जाएं इसी तरह निर्थपक्ष में कवित एक बहुत सुन्दर अंग है जिसमें हम कविताओं को ले ताल बद करके नाचते हैं जिसको हम कवित कहते हैं और इतनी सुन्दर सुन्दर कविताएं गुरु हीरा लालची, मेरे गुरु गनेश हीरा लालची उन्हों के पास भंडार भरा बड़ा है इतनी सुन्दर सुन्दर कविताएं उन्हों नहीं दी गुरु द्रुगा लालची की एक कवित है द्रेगने म्रेगने जिजीना जिजी कते उस कवित में कुछ बोल है, कुछ परमीलू है और उसमें से बना के भाव बोले जाते हैं इतना सुन्दर है वो कि एक प्रकरती के उपर बनी है कवित द्रेगने म्रेगने जिजीना जिजी कते एक हिरन बिजली के कौन से चमक उठा था और एक हिरन एक बूंद पानी के लिए तरस के मर रहा है उसी की जोड़की है म्रगत रिशना गुरुई राल जी की गुरुई दनीश भाया ने मुझे दी और इसमें भी उसमें धहलांग और तरांग इसी की अंदर भाव है कि धहलांग में कैसे हिरन की उच्छाल आती है ये भाव इस कवित में चुड़ते हैं तरिशना जल महान नहीं पात पान निचे तज़त प्रांग तीधा तिधा दिग तीधा दिग धाल लंग ध्यायांग ध्यांग धा दल लांग धा, इसी तरह कवित में बहुत पुरकार की कवित आए हैं, एक सखी, बहुत इशर्मिली सी सखी, अपनी दूसरी सखी को बता रही है कि उसके साथ क्या हुआ, सुनरी सखी, हम आज चली, सज धज, सखी सब संग सहेली, एक से एक को रूप अनोखो, सभी रही हम नई नवेली, जाते रही, जम नाजल भरन, क्रिशन करी, हम सोही अठी ठोरी, जटपट जपट उल्टे और भूंगट, नैने से नैने तहां मिले री, बैठे गई सकुचाई के दया, हाई राम, अब केसे बचुरी? इस कवित में, इसके बोलने में, जिस तरीके से वाची कभिने का भी एक अभास मिलता है, वाची कभिने में, निर्थ पक्ष में हम चपढ़न्द करते हैं, ये सब वाची कभिने आ जाता है, उसके बाद इन कविताओं में भी वाची कभिने हैं, और बहुत सुन्दर है, अ अब इसी तरह से एक अगर कवित हम थोड़ी सी वैसे बोले शिव के उपर ये कृष्णा पे थी, हिरन पे थी, प्रकर्ती पे थी, अब शिव के उपर जटा गंग चंद भाल विराजे, मुंड माल गल भुजंग साजे, चिता भसम अग दिग्दिगंबर करति शूल कर डमरूसाजे कवित में तो बहुत प्रकार से हम भाव कर लेते हैं इसके बाद आता है गत निकास सुना है थोड़ा पड़ा भी है कहीं कि कम से कम डेड़ सों के ऊपर गत निकास होती है गत निकास में अंदासी गतें बहुत है मैंने कोशिश करी थी कि नाइका भेत को गत निकास में करना कि गत निकास में किस तरह से गती के साथ चलते हैं उसकी है धा दिन दिन दा दा दिन दा दा दिन दा इस गती के अंदर हम गत निकास करते हैं और इस गती में अलग-अलग चालों से नाइका भेट का हमें थोड़ा सा अभास दिलाना कई प्रकार की नाइका भेद हम इसमें दिखा सकते हैं गत निकास में कि किस तरह से कौन सी नाइका कैसे चलती है कोई गजगामनी है, कोई हंस गामनी है, कोई कैसी है, कोई कैसी है और प्रतहमा, मद्धहमा जितनी भी नाइकाएं आप कहेंगे उस गत निकास में आ सकती है आप गती के साथ निकल रहे हैं। उसी गती में आप सारे विभिन-विभिन भावों को प्रदाशित कर रहे हैं। गुंगट की गत में हैं जब एक अपने उपर बहुत विश्वास है उसे अपने सौंदर रहे पर तो वो कैसे अपने गुंगट को खेच कर पलट के देख रहे हैं। और इसी तरह से वो निकली है। दूसरी सखी शर्मीली है, देखना चाहके भी नहीं देख पाती। तीसरी इंतजार में है, दूसरी सखी छेड़ खानी के मूड में है, कि वो नहीं देखने देगी अपने को। और एक चंचल दोनों तरफ से पकड़के और इस चंचलता से नग देखना। हसरत भरी नजर से और इसी में वो गती के साथ निकलना। हर गत निकास में अलग गती हो, अलग अंदाज हो गत निकास हो जाता है। गत निकास से हम गत भाव की तरफ चलते हैं। गत भाव जहां साहित्ते तो जुड़ता है, मगर गायन अभी वे नहीं है। तो निर्त और निर्ते दोनों की बीच की धारा की एक बॉर्डर बन जाता है गत भाव। जहां पर गायन नहीं है, मगर साहित्ते जरूर है। सहाहित्य में हम लोग इतनी भगवान कृष्ण की लीलाओं को जो श्रीवत भागवत पुरान में कहा गया है नब्बे लीलाएं हैं भगवान की और भी अनन्त लीलाएं हैं जिनको हम गदभाव में करते हैं माखंचोरी है मट की फोड़ना है चीरहरन है और माखंचोरी क्या ये है वो होली की है फिर हमारे पुरानों की गदभाव बहुत है जो कि हम इसमें करते हैं गतभाव में गर्भाव से जब हम निर्ते पक्ष की तरफ चलते हैं तो निर्ते में गायन भी जोड़ जाता है महाले, ताल और गायन और साहित्ते चारों का मिश्रन हो जाता है निर्ते के साथ तो उसको हम निर्ति कहते हैं जब वहाँ पर हमारे पास निर्ति के अंदर गायन के अंदर बसंद, खोली, कजरी, चेती, टपा, धुमरी और भाजन इतने अनंत चीजें हैं भक्ती रसके भी और रती रसके भी उन भक्ती काल कभी, रती काल कभी, कितने महान कभियों ने क्या-क्या लिखा है और सारी रचनाओं पर हम उसको करते हैं उसके बाद भी अगर कोई चाहे तो अपनी इच्छा से और भी कुछ कर सकते हैं अस्ट कभी हैं उनकी लेते हैं क्योंकि कत्थक एक खुला निर्ते हैं बंदिशों में बंधावा हम बंदिश करते हैं बंदिशों में बंधिवी बंदिश करके भी हम खुला नाच करते हैं इसी तरह भाव पक्ष में भी हम खुलाना है। अनन्त है, अनन्त गगन के समान, अनन्त सागर के समान, इतना कुछ है कि इस जनम में नहीं अगले जनम तक भी हम शायद सीखना पाएं, इतना गुरूँ ने देखे गए हैं। उसके बाद भी अगर किसी को नया कुछ करना होता है, तो इन बातों का ख्याल लगते हैं कि साहित्ते लेने के समय शाब्द क्या कह रहे हैं। किस से कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, कब कह रहे हैं, वो शाब्द क्या कहना चाहते हैं। और फिर उन शब्दों को समझ कर लै ताल के साथ उसकी उन शब्दों को उन सहिते को लै ताल बंद करना और फिर राग के साथ बंद करना उसको लेना रागों की च्वाइस करना कि इसमें नाईका नायक या इस भचन या इस ठुम्री में या इस बंदिश में या इस रचना मे कौन क्या कह रहा है इस बात को समझते हुए हमें अपनी द्रावों की ले ताल की बहुत समझदारी से चूज़कना पड़ता है कबीर का है घूंगट के पट खोल घूंगट के पट खोल कौन कह रहा है ननन्त भावी से कह रही है सास बहु से कह रही है या मा बेटी से कह रही है या सखी सखी से कह रही है कि घूंगट के पट खोल तो है पिया मिलेंगे अब इस पिया की बात हो रही है या उस पिया की जो कहा है जिसको ढूंड़ना है कैसे ढूंड़ना है अपने हिर्दे के पट खोल के ढूंडना है हर किसी में उसको देखना है हर किसी में उसी को देखना है या फिर अपनी सोच को खोलना है सोच को खोल के, सोच के परदों को हटा के सब कुछ किस रास्ते से निकल के जाना है जो मुझे वो प्यामे लेगे इस बात का ध्यान रखते हुए और फिर हमें अपने अंदर ही देखना है बाहर नहीं, बाहर कहां ढूड़े उसको कौन सी जगा ढूड़े उसको कहीं नहीं, अपने अंदर ही, अपनी आत्मा के पट खोलने है तो ये पट खोलने की बात जो है वो कहां की है ये सोज समझ के करने वाली बात है और इसी के अधार पर उसका राक इसी के अधार पर उसकी लै ताल सब चूज करना होगा इसी तरह सूरदाश्ची का एक बहुत सुंदर रचना है सारंग सारंग शब्द को लेकर उन्होंने सारंग सारंग सो कहे सारंग दियो मिलाए सारंग समे सारंग अती जलाए अब वो सारंग शब्द को सारंग मतलब राधा, सारंग मतलब सखी, सारंग मतलब बासुरी और सारंग मतलब जो बासुरी को धरता है वो भी सारंग है और सारंग रात्री है, सारंग चंद्रमा है उस चंद्रमा की जो किरने आ रही है वो उसको जला रही है इसका मतलब वो विरहनी है और सारंग अपनी सक्षी से कह रही है वो सारंग धरने वाले को मुझे मिला दे किसी ढंग से मिला दे, सारंग कमल को भी कहते हैं, तो वो कमल कर, कमल चरन, जिसके कमल की समान हाथ है, कमल की समान उसके चरन है, ऐसे सारंग को जो रंगीला है, सारंग में रंगीला, जो रंगीला कृष्णा है, उससे मुझे मिला दे, तो इस सारंग शब्द को आप किस जगा पर कैसे उसको change करेंगे वो भाव है कि सकी का भाव, रादा का भाव और वहाँ जा कृष्णा का भाव दिखाया जहां बासुरी का भाव दिखाया जहां चंद्रमा का भाव दिखाया यह सारे अलग-अलग-अलग उस एक सारंगे शब्द के उपर चलते हैं खंडिता, हम लोग खंडिता सब लोग करते हैं खंडिता की भी बहुत choice है मेरे घर, काहे मेरे घर आए हो अब यह कौन नाइका कह रही है जिसका अपना घर है और जो जिसको मिलने कोई आया है जिसको वो कह रही है क्यों मेरे घर आए हो जाओ, उसी के साथ जाके रहो यहाँ से जाओ सुर्दास्टी जी एक खंडिता है बहुत सुन्दर शब्द है उसके अंजन अधर ललाट महावर नैन तमोर खवाए अब वो जो कह रही है उसने अपने पती को नहीं कहा कि तुम जाओ उसके अंजन जो आँखों में लगने वाला है उसके अधरों पर है इतने काली होट उसकी म्रिग नैनी की आँखों को चूमा होगा तभी इतने होट काली हो रहे है ललाट जो माथा चंदन से लगता है उसके उपर महावर लगी है महावर तो पाउं में लगाते हैं ये क्या उस खुबसूरत के पाउं को दबा दबा के अपने माथे पे लगाया होगा तभी महावर इसके माथे पे लगी है ये क्या हाल बना के आए सूर्दास की रचना है चंद अंजन अधर ललाट महावर नैन तमोर खवाई पान खार रिखी आँखों ने वो पान लगाते लगाते मूँ की जगा आँख में नहीं नहीं उसके सुन्दर चेहरे को रात भर देखा होगा रात भर देख देख के ही आँखें लाल कर ली है इसलिए आँखें तमोर खा रहे पान खाय जैसी लग रहे है ची ऐसा भी क्या पान जन अधर लालात मावर पान जन अधर लालात मावर पान जन वाधर लालात मावर पान जन अधर लालात मावर पान जन अधर लालात मावर पान जन अधर लालात मावर पान जन वाधर लालात मावर पान जन अधर लालात मावर पर बिन गुन माल मेरा जित्ते उल पर बंदन बाल लगाई बंदन बाल लगाई बंजन आनल लला कुमाल नेन तबों खवाए